कामना के ही कारण, कामना के ही दूसरे लोग शेरिर से दुश्कर्म करते हैं, वानी से दुश्कर्म करते हैं, तथा मन से दुश्कर्म करते हैं, शेरिर वानी तथा मन से दुश्कर्म करके, शेरिर छूटने पर मरने के अनंतर दुर्गती को प्राप्त होते हैं। महाकारुनिक चथागत भगवान गोतम बुद्धने इसके उपर जो मार्ग खोज निकाला है वह मध्यम आर्य अश्टांगिक मार्ग है। जैसे ठेक दुर्ष्टी, ठेक संकल्प, ठेक वानी, ठेक कर्म, ठेक आजेविका, ठेक परिश्रम, ठेक स्मुर्थी, ठेक समाधी। यहाँ जो आठ आंग है, यहाँ सब मनुष्य को सम्यक दुर्ष्टी से देखना है, सम्यक कर्मों से उसे आजीवन पालन करना है। यहाँ मार्ग आग देने वाला है, उपशमन करने वाला होए, विज्य होने के लिए ही, परिपूर्ण ज्यान के लिए और निर्वान प्राप्ति के लिए ही। तथा अगत भगवान बुद्ध ने अपने उपदेश में, अपनी धम्मदेशना में जो कहा है, वो यही कहा है। एक दुख आरे सत्य, दो दुख समुदय आरे सत्य, तीन दुख निरोद आरे सत्य, और चार दुख निरोद गामिनी पटी पदा आरे सत्य। दुख है एक वास्त विकता है, जुवन में सब जगह दुख ही दुख व्याप्त है, पैदा होना दुख है, बुड़ा होना दुख है, रोगी होना दुख है, मरना दुख है, शोक करना भी दुख है, रोना पिटना दुख है, पिडित होना भी दुख है, चिंतित होना भी दुख है परेशान होना दुख है इच्छा की पूर्ति नव होना यह महा भेंकर दुख है प्रियोक आवियोग दुख है तथा अप्रियोका सयोग भी दुख है चारों महाभूतों के कारण ही यह रूप उत्पन होता है यह चार महाभूत है पृत्वी धातू जलधातू अगनी धातू तथा वायुधातू जिस प्रकार काठ बल्ली तुरून तथा मिट्टी मिलकर आकाश खुले को घेर लेते हैं और उसे घर कहते हैं इसी प्रकार हड़ी मास तथा चर्म चमडी मिलकर आकाश को घेर लेते हैं और उसे रूप कहते हैं हमारा विज्ञान और हमारा चित्तो मन हेतू से पैदा होता है बिना हेतू के विज्ञान चित्त की उत्पत्ती नहीं है आख और रूप के सैयोग से जिस विज्ञान और चित्त की उत्वत्ति होती है वह चक्षू विज्ञान कहलाता है कान और शब्द के सैयोग से स्रोत विज्ञान नाक और गंद के सैयोग से घ्रान विज्ञान काया और स्पर्ष के सैयोग से काई विद्या, मन तता धर्म, मन इंद्रिय के विशे के संयों से मनो विज्ञान की उत्पत्ति होती है उस विज्ञान का जो रूप है, वहा रूप उपादान सकंद के अंतरगत है उस विज्ञान में की जो वेदना एने अनुभूती है वहाँ वेदना उपादान असकंद के अंतरगत है उस विज्ञान में की जो संग्या है वह संग्या उपादान असकंद है अंतरगत है उस विज्यान में का जो संसकार है वे संसकार उपादानसकंद के अंतरगत है उस विज्यान में का जो विज्यान है वह विज्यान उपादानसकंद के अंतरगत है सभी संसकार अनित्य है सभी संसकार दुख है सभी धर्म अनात्म है क्योंकि रुप अनित्य है वेदना अनित्य है संग्याभी अनित्य है संसकार अनित्य है तथा विज्यान अनित्य है जो अनित्य है सो दुख है जो दुख है सो अनात्म है जो अनात्म है वह न मेरा है न वह मैं हूं न वह मेरी आत्मा है चीर काल तक माता के मरने का दुख सहा है, पिता के मरने का दुख सहा है, पुत्र के मरने का दुख सहा है, पुत्री के मरने का दुख सहा है, रिष्टेदारों के मरने का दुख सहा है, संपत्य के विनाश का दुख सहा है रोगी होने का दुख सहा है उन माता पिता मरने का दुख सहने वाले ने पिता के मरने का दुख सहने वाले ने पुत्र के मरने का दुख सहने वाले ने पुत्री के मरने का दुख सहने वाले ने प्रिष्टेदारों के मरने का दुख सहने वालों ने संपत्ति के विनाश का दुख सहने वालों ने रोगी और दुख सहने वालों ने संसार के बार बार जन्म लेकर प्रिय के वियोग और और प्रिय के सैयों के कारण जो रोपिटा कर आसु बहा है वेही अधिक इन चारों महाभुतों का जल है वही कारण भी है यहां जो फिर फिर जन्म का कारण है यहां जो लाग तथा राग से युक्त है यहां जो जहां कहीं भी मजा लेती है वहाँ जो तुष्णा है जैसे कामो तुष्णा भवतुष्णा तथा विभव तुष्णा ये तुष्णा ही दुखे समुदे के बारे में आरे सत्यों एने सर्वस्रेष्ट है इंद्रिय जनीत इंद्रियों से उत्पन तुरुष्णा ही काम तुरुष्णा कहलाती है जिवनस्ताई रूप से बना रहे देखने की तुरुष्णा ही भवतुरुष्णा कहलाती है जिस व्यक्ति को आतमा के अस्तित्व हेवं उसकी नित्यता में विश्वास होता है वही भव तुरुषना का सिकार होता है जिस व्यक्ति का मिध्यामत होता है कि जन्म से लेकर मृत्यु तक मेरा अस्तित्व है और जन्म से फुरुव तका मृत्यु के पच्छाद मेरे जिवन का किसी भी अस्तित्व से समंद नहीं है वही विभव तुष्णा का सिकार होता है संसार में जो प्रियकर है संसार में जिसने मजा है वही तुष्णा पैदा होती है और वही अपना घर बनाती है संसार में प्रियकर क्या है संसार में मजा किसमे है संसार में चक्षू आख प्रियकर है संसार में चक्षु मजा है संसार में रूप प्रियकर है संसार में रूप में मजा है संसार में स्रोत कान प्रियकर है संसार में स्रोत में मजा है संसार में शब्द प्रियकर है संसार में शब्द में मजा है संसार में घ्हान नाग प्रियकर है संसार में घान में मजा है संसार में गंद प्रियकर है संसार में गंद में मजा है संसार में जिवा प्रियकर है संसार में जिवा में मजा है संसार में रस प्रियकर है संसार में रस में मजा है संसार में काय प्रियकर है संसार में काय में मजा है संसार में स्पर्ष प्रियकर है संसार में स्पर्ष मजा है संसार में मन प्रियकर है संसार में मन में मजा है संसार में मन के विशय ऐने धर्म सबाव प्रियकर है संसार में मन के विशों में मजा है इनी में यह तुष्णा पैदा होती है और इनी में यह अपना घर बनाती है इन इंद्रियों के विशे के संपर्क से उत्पन होने वाली वेदना प्रियकर है इस वेदना अनुभूती में मजा है इस प्रकार विशों में आसक्त होकर व्यक्ति दूख भोगता है ऐसे प्रियकर के प्रति आसक्त होने वाला वेदना हनुभूती का अनुभो करता है वह उस वेदना में आनंद लेता है प्रसंशा करता है उसे अपनाता है वेदना को जो अपना बनाता है वही उसमें राग उत्पन होता है वेदना में जो राग है वही उपादान एने ग्रहन करने की इच्छा है जहां उपादान है वह जहां भव अवा गमन है जहां भव है वहां पैदा होना है जहां पैदा होना है वहां बुड़ा होना है मरना शोक करना रोना पेटना पिडित होना चिंतित होना प्रेशान होना सब है कि इस प्रकार इस सारे दुख का समुदय होता है दुख्ष के निरोध के बारे में आर्य सत्य है उसी तुरुष्णा से संपुर्ण वैराग्य उस तुरुष्णा का निरोध त्याग परित्याग उस तुरुष्णा से मुक्ति अना सक्ति यही दुख्ष निरोध के बारे में आर्य सत्य है संसार में जो प्रियकर है संसार में जिसने मदा लिया है उसने उसके प्रती तुषना पैदा होती है उसी में निरोद करने से निरुद होता है संसार में जो कुछ भी प्रियकर लगता है संसार में जिसमें मदा आता है उसे दुख करके समझेंगे रोग करके समझेंगे उससे डरेंगे वही तुरुष्णा को छोड़ सकता है यह जो रूप का निरोध है उपशमन है अस्त होना है यही दुक्क का निरोध है रोगों का उपशमन है जरामरन का अस्त होना है यह जो वेदना का निरोध है संग्या का विरोध है संसकारो का विरोध है तथा विज्ञान का विरोध है उपशमन है अस्त होना है यही दुख का निरोध है रोगों का उपशमन है जरा मरन का अस्त होना है निर्द्ध हो जाता है उपादा निर्द्ध हुआ जो भव निर्द्ध भव निर्द्ध हुआ तो जन्म जाती निर्द्ध पैदा होना निर्द्ध होना जो बुड़ा होना, मरना, शोक करना, रोना, पिटना, पिडित होना, चिंतित होना, परिशान होना, यह सब निरुद्ध हो जाता है, इस प्रकार कि सारे के सारे दुख सकंद का निरुद्ध हो जाता है, यही शांती है, यही श्रिष्टता है, यह जो सभी संसकारों का ख्षम विराग फरूप निरोद फरूप निर्वान है जिसका रुधे राग से पनुरक्त है द्वेश से गुशित है मों से मूढ है वा ऐसी बातों को सोचता है जिससे दुख हो वा ऐसी बातों को सोचता है जिससे दुसरों को दुख हो किन्तु जिसका रुद है राक से मुक्त है द्वेशे मुक्त है मुहों से मुक्त है वह ऐसी बातों को नहीं सोचता जिस से उसे दुखो वा ऐसी बाते नहीं सोथता जिससे दुसरों को दुखो उसको मांसिक दुख तथा चिंता नहीं रहती इसी प्रकार व्यक्ति जिते जी निर्वान को प्राप्त करता है जो काल से सिमित है जिसके राग में कहा जाता है कि आओ और स्वयम देख लो जो उपर उठाने वाला है ज जिसे प्रत्ति गुधिमान व्यक्ति स्वयम प्रत्यक्ष कर सकता है इस प्रकार व्यक्ति जब शांत चित्त हो जाता है जब बंदनों से बिल्कुल मुक्त हो जाता है तब उसको कुछ और करना शेष नहीं रहता जो कार्यवह करता है उसमें कोई ऐसा नहीं होता जिसके लि की लिए जो मार्ग दिखाया है हमें उसका अवश्य अनुभरक करना चाहिए उस बातों का अनुशन्न करना चाहिए जान लेना चाहिए और हमें सेयम को अपने आप में सुक शांती निर्मान करना चाहिए भवतू सब्वमंगलंग सबका मंगल हो सबका कल्यान हो सभी को तथागत के धूँ